नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों बिहार दरोगा थर्ड एडिशन का जो है बिहार दरोगा raushan sir के द्वारा जो है आपका पीवाईक्यू यानी क्वेश्चन बैंक निकाला गया है बिहार एसआई का। इसमें आपका 25 सेट दिया गया है। हम इसको जो है डेली बेसिस पे बोलेंगे, ख़त्म कर रहे हैं, ठीक है। आज का हमारा जो वीडियो होने वाला है सेट नंबर 13 होने वाला है और ये बिहार दरोगा के लिए बोल सकते हैं रामबाण साबित होगा, क्योंकि इसमें डिस्कशन बहुत ही बेहतरीन तरीके से दिया गया है। इसमें देखेंगे तो आपका अध्ययन सामग्री दिया गया है, जो इसको हम जब ये 25 सेट समाप्त होगा तो हम अलग से अलग अलग सब्जेक्ट है, जैसे इतिहास, भूगोल, राज्य व्यवस्था, तो अलग अलग सब्जेक्ट का जो है हम अलग अलग मास्टर वीडियो लेकर के आएंगे। हम थोड़ा सा कंटेंट देख लेते हैं। जब कंटेंट पे आएंगे जो आज का हमारा वीडियो होने वाला है ये आपका सेट नंबर 13 होने वाला है। ये आपका बिहार दरोगा का जो पेपर हुआ था 22/12/2019 को सेकेंड पाली का, आज हम इसी का देखेंगे। उसके बाद जो आपका कल वीडियो आएगा वो आपका 29/11/2020 का जो एग्जाम हुआ था उसका हम अगला वीडियो में लेकर के आएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एक एक लाइन को देखिएगा, पूरा वीडियो को देखा कीजिए, तभी आपको अच्छे से जानकारी मिल पाएगा और फ़ायदा मिलेगा, नहीं तो 1% भी आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये आपका 22/12/2019 का द्वितीय पाली का पेपर है। एक एक क्वेश्चन को देखिएगा और एक एक लाइन को देखिएगा, ताकि आपका bihar daroga question bank का एक एक क्वेश्चन का रिवीजन हो जाएगा। चलिए पहला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, इसमें सही कथन कौन सा है उसी को बताना है। देखिए सही की बात करते हैं तो ऑप्शन नंबर बी होगा 1 2 3, है ना, जिसमें देखा गया कि 2018 आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी न्यूजीलैंड ने किया था, सही है। 2018 आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप भारत ने जीता था, यह भी सही है। 2018 आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप में ऑस्ट्रेलिया द्वितीय स्थान पर रहा था, यह भी आपका सही है। इसका डिस्कशन देखेंगे। 2018 आईसीसी अंडर अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप की मेज़बानी न्यूजीलैंड ने किया था, सही है। और 2018 आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को 8 विकेट से पराजित किया था। आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट टूर्नामेंट है जिसका आयोजन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी द्वारा अंतर्राष्ट्रीय अंडर 19 टीमों द्वारा जो है किया जाता है। 2020 आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी साउथ अफ्रीका किया। प्रथम आईसीसी अंडर 19 उन्नीस सौ अट्ठासी के विजेता जो है ऑस्ट्रेलिया पाकिस्तान को हराकर बना था। अगला है कि विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है कब? तो ये मनाते हैं 22 अप्रैल को, ऑप्शन नंबर ए होगा। सन 1970 से पृथ्वी दिवस संपूर्ण विश्व में पर्यावरण संरक्षण के समर्थन में सतत रूप से मनाया जा रहा है। मृदा, वायु और जल के प्रदूषण पर बढ़ती चिंता को उजागर करने के लिए 1970 ईस्वी में प्रथम पृथ्वी दिवस का आयोजन किया गया था। पृथ्वी दिवस 2023 का थीम की बात करते हैं तो इन्वेस्ट इन our planet, हमारे ग्रह में निवेश करें। पृथ्वी दिवस 2024 का विषय जो है ग्रह बनाम प्लास्टिक यानी प्लास्टिक वर्सेस प्ला, प्लानेट वर्सेस जो है प्लास्टिक हो जाएगा।
सेबी का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय जो है आपका मुंबई में देखने को मिलता है, ऑप्शन नंबर बी होगा। SEBI securities and exchange board of India प्रतिभूति बाजारों में निवेशकों की जोखिमों से रक्षा हेतु 12 अप्रैल 1988 को स्थापना की गई और 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को वैधानिक दर्जा जो है मिला। सेबी प्रतिभूति बाजार की नियामक इकाई के साथ साथ अर्धविधायी, अर्धन्यायिक और अर्ध कार्यकारी की भूमिका निभाती है। वर्तमान में सेबी के अध्यक्ष की बात करते हैं तो माधवी पुरी बुच यानी प्रथम महिला हैं। सेबी के संगठनात्मक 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 ढांचे में चेयरमैन के अतिरिक्त चार पूर्णकालिक सदस्य और चार अंशकालिक सदस्य इसके बोर्ड में शामिल होते हैं। भारतीय संविधान की उद्देशिका में न्याय शब्द निम्नलिखित में से किस संघ का उल्लेख नहीं है? कौन से संघ का उल्लेख नहीं है? तो कानूनी का दोस्तों नहीं है, बाकी सामाजिक है, राजनीतिक है और आर्थिक भी है। प्रस्तावना में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय का उल्लेख है। सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय के तत्वों को 1917 ईस्वी में रूस की क्रांति से जो है लिया गया है। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा प्रस्तावना में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष तथा अखंडता शब्द जो है जोड़े गए हैं। प्रस्तावना अमेरिकी संविधान यानी प्रथम लिखित संविधान से ली गई, लेकिन प्रस्तावना की भाषा पर ऑस्ट्रेलिया संविधान की प्रस्तावना का प्रभाव है। प्रस्तावना में उल्लिखित स्वतंत्रता, समता व बंधुत्व के आदर्शों को फ्रांस की क्रांति यानी सत्रह सौ नवासी ईस्वी में जो है लिया गया है। ये आज अच्छे से जो है याद रखिएगा। अगला है कि अरुण थ्री का जल परियोजना निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो ये हो जाएगा नेपाल में, ऑप्शन नंबर सी। इस परियोजना से विद्युत नेपाल के धल, धलकेबर से भारत के मुजफ्फरपुर में भेजी जाएगी। नेपाल सरकार ने इस परियोजना का गठन जो है उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में ही किया, लेकिन पर्यावरण संबंधित चिंताओं और विरोध के फलस्वरूप यह परियोजना जो है रुकी हुई थी। वर्तमान में यह परियोजना जो है आपका निर्माणाधीन है। भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के अनुसार उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य अथवा कृत्यों का निर्वहन कर सकता है? तो आंसर आपका हो जाएगा अनुच्छेद पैंसठ जो है इसका सही आंसर होगा। अनुच्छेद बासठ में क्या है? अनुच्छेद बासठ में राष्ट्रपति के पद रिक्त को भरने के लिए निर्वाचन करने और आकस्मिक रिक्तों को भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति की पदावधि का प्रावधान है। अनुच्छेद तिरसठ में, अनुच्छेद तिरसठ में देखेंगे तो उपराष्ट्रपति के पद का प्रावधान किया गया है जो अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अनुच्छेद चौंसठ, इसके अनुसार उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होते हैं। उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए प्रस्ताव सर्वप्रथम राज्यसभा में ही लाया जा सकता है। राज्यसभा द्वारा पारित प्रस्ताव पर यदि लोकसभा अनुमोदन कर दे तो उपराष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है। राष्ट्रपति का पद रिक्त होने पर उपराष्ट्रपति केवल छह महीने तक कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकता है, जब तक कि नया राष्ट्रपति कार्यभार न ग्रहण कर ले।
अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत में उत्तर पूर्व में गार्जी बेलोनिया रेल का उद्घाटन निम्नलिखित में से किस राज्य में किया गया है? आंसर होगा त्रिपुरा। देखिए भारत के उत्तर पूर्वी गार, गार्जी बोलोनिया है ना, बोलोनिया के बीच 23 किलोमीटर लंबी रेल लाइन का उद्घाटन त्रिपुरा के अगरतला में 9 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जो है किया गया। यह रेल लाइन दक्षिण त्रिपुरी यह रेल लाइन जो है दक्षिण त्रिपुरा के अंतिम सीमावर्ती शहर यानी सबरूम को जोड़ेगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर हम एट पे। बोला कि हिप्पोकैम्प किस ग्रह का चंद्रमा है? तो ये आपका नेपच्यून का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। देखिए नेपच्यून वरुण का सबसे छोटा उपग्रह नयाद है। सूर्य से अधिकतम दूरी पर स्थित होने के कारण जो है वरुण सबसे ठंडा ग्रह है। वरुण के चारों ओर अति शीतल मीथेन का बादल छाया हुआ है तथा यह हरे नीले रंग का ग्रह है। जर्मन खगोल शास्त्री जॉन गाले ने वरुण की खोज अठारह सौ छियालीस ईस्वी में किया था। निम्नलिखित में से कौन सा विषय भारतीय संविधान के अनुसार संघीय सूची में सम्मिलित नहीं है? तो आंसर होगा स्थानीय सूची नहीं है। बाकी रक्षा है, रेलवे है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है आपका संघ सूची के विषय में शामिल है। देखिए भारतीय संविधान के सातवीं अनुसूची में तीन सूची का वर्णन किया गया है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। वर्तमान में संघ सूची में सौ, राज्य सूची में इकसठ और समवर्ती सूची में बावन विषय वर्णित है। जिन विषयों को संघ सूची, राज्य सूची एवं समवर्ती सूची में स्थान नहीं मिला, उन विषयों पर कानून बनाने का अधिकार संसद को प्राप्त है तथा यह संसद को प्रदत्त शक्ति अवशिष्ट विधायी शक्ति है। रक्षा, विदेशी मामले, युद्ध, अंतर्राष्ट्रीय संधि, परमाणु शक्ति और सीमा शुल्क, जनगणना, डाक एवं तार, प्रसारण, विदेशी ऋण, विदेशी व्यापार, रेल, वायु एवं जल परिवहन आदि ये सब जो है संघ सूची के विषय हैं। किसके विषय हैं? संघ सूची के विषय हैं। कृषि, लोक सेवा, कारागार, भू राजस्व, लोक व्यवस्था, पुलिस, स्थानीय शासन, लोक स्वास्थ्य, सिंचाई, क्रय एवं विक्रय आदि ये सब जो है राज्य सूची का विषय है। परिवार नियोजन, जनसंख्या नियंत्रण, समाचार पत्र, जलमार्ग कारखाना, जलमार्ग अलग है, कारखाना अलग है, है ना, और आर्थिक एवं सामाजिक योजना, शिक्षा, ये सब जो है आपका समवर्ती सूची के विषय हैं। अगला है कि बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? आंसर होगा Kunwar Singh, option number A सही आंसर होगा। उस समय पटना के कमिश्नर जो है आपके विलियम टेलर थे। तात्या टोपे रामचंद्र पांडुरंग इनका नाम है और नाना साहेब धोतू पंत के नाम जो है इनका धोतू पंत भी बोलते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो है नेतृत्व कानपुर से किया। कॉलिन कैंपबेल ने कानपुर के विद्रोह का जो है कानपुर कानपुर के विद्रोह को दबा दिया।
अगला हमारा है बरेली से विद्रोह का नेतृत्व खान बहादुर खान ने किया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का तत्कालीन कारण की बात करते हैं तो एनफील्ड राइफल के कारतूस के ढक्कन में गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग किया जाना था। और 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर छावनी के चौंतीसवीं एनआई एनआई रेजिमेंट के मंगल पांडे ने बाग और जनरल ह्यूसन की हत्या कर दी। बलिया के रहने वाले मंगल पांडे को उस घटना के बाद जो है 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी दे दिया गया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए होगा अनुच्छेद 26। देखिए अनुच्छेद 24 से 24 में जो है 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को जोखिम कार्यों से निषेध किया गया है। अनुच्छेद 23 में क्या है तो मानव का दुर्व्यवहार, बेगार तथा बाल श्रम को निषेध करता है। और अनुच्छेद 28 में सरकार द्वारा संपूर्ण वित्त पोषित संस्था में धार्मिक शिक्षा निषिद्ध है। अनुच्छेद 25 में अंतःकरण व धर्म के अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रसार प्रचार करने की स्वतंत्रता का प्रावधान करता है। सिखों को अपने धार्मिक प्रतीक कृपाल धारण करने का अधिकार अनुच्छेद 25 के अंतर्गत प्राप्त है। अनुच्छेद 27 किसी भी व्यक्ति को ऐसे करों को देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा जिनके आगम आय से किसी विशिष्ट धर्म अथवा धार्मिक संप्रदाय की अभिवृद्धि या पोषण में व्यय करने के लिए जो है निश्चित की गई है। भारत के डैश राज्य में हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन किया गया है, तो आप सभी को पता है हॉर्नबिल जो है आपका नागालैंड होगा। ये जो है इसका सही आंसर होगा। इसको समझते हैं। देखिए नागांव यानी नागालैंड की परंपरा व धरोहर की समृद्धि, संरक्षण व प्रोत्साहन के लिए प्रत्येक वर्ष यानी दस दिसंबर को दस दिसंबर एक से दस दिसंबर के बीच नागालैंड में हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन किया जाता है। इस फेस्टिवल में नृत्य प्रदर्शन, शिल्प, परेड, खेल व कई धार्मिक अनुष्ठान किए जाते हैं। इस उत्सव का सबसे बड़ा आकर्षण जो है नागा नायकों की बहादुरी की प्रशंसा में गाए जाने वाले गीत हैं। इस महोत्सव को संयुक्त रूप से पर्यटन विभाग और कला व संस्कृति विभाग के द्वारा नागा विरासत गांव और किसामा में आयोजित किया जाता है, जो कोहिमा से 12 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस महोत्सव का नाम जो है हॉर्नबिल पक्षी के नाम से रखा गया है। हॉर्नबिल पक्षी का पंख नागा समुदाय के लोगों द्वारा पहनी जाने वाली टोपी का हिस्सा होता है। भारत और श्रीलंका के मध्य संयुक्त सैन्य युद्धाभ्यास कौन सा है? तो मित्र शक्ति होगा। ऑप्शन नंबर जो है ए होगा, मित्र शक्ति इसका सही उत्तर होगा। ब्रेड मोल्ड यानी राइजोपस में जनन होता है तो बीजाणु गठन द्वारा ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। देखिए राइजोपस सेप्रोफाइटिस और परजीवी कवक की एक प्रजाति है और ये नम स्थानों पर पाए जाते हैं। ये सब्जियों, फलों, ब्रेड, जेली आदि जैसे कार्बनिक पदार्थों पर पाए जाते हैं। राइजोपस को ब्रेड मोल्ड अथवा पिन मोल्ड तथा एस्पेरजिलियस को ब्लू मोल्ड कहते हैं। लैंगिक प्रजनन जनन का वह प्रकार है जिसमें जीवों के जनन शरीर से दो प्रकार की विशिष्ट कोशिकाएं नर और मादा युग्मज, है ना, युग्मज बनती हैं जो एक दूसरे से मिलकर एक संयुक्त कोशिका युग्मज बनाती हैं। यह युग्मज बढ़ने पर नर जीवन नव जीवन जो है नव जीव बन जाता है। शैवालों में लैंगिक प्रजनन समयुग्मक, विषयुग्मक तथा अंडयुग्मक द्वारा होता है। विखंडन अलैंगिक प्रजनन की एक विधि है जिससे जिसमें जो है एक कोशिकीय जीव कोशिका विभाजन के दौरान दो समान अर्धों भागों में विभक्त होकर नए जीवों को उत्पन्न करते हैं। विखंडन दो प्रकार का होता है, द्विविखंडन एवं बहुविखंडन। अमीबा में प्रजनन द्विविखंडन द्वारा होता है। मुकुलन में प्रजनन जीव के शरीर का छोटा सा भाग मुकुलन के रूप में उभरता है जो बाद में अलग हो जाता है और नया जीव बन जाता है। हाइड्रा में जनन मुकुलन द्वारा ही होता है। हाइड्रा में बीजांड निर्माण गठन में जनन पौधा जीवाणु नामक सैकड़ों सूक्ष्म प्रजनन इकाइयों को उत्पन्न करता है। जब पौधों का जीवाणु आवरण फटता है तो जीवाणु वायु में फैल जाते हैं। जब ये वायु वाहित जीवाणु अनुकूल परिस्थितियों यानी आर्द्र व उष्ण में वे अंकुरित होते हैं और नए पौधों को उत्पन्न करते हैं। राइबो राइजो राइजोपस इसका प्रमुख उदाहरण है। क्या है राइजोपस जो इसका प्रमुख उदाहरण है। सत्रहवीं लोकसभा चुनाव कितने चरणों में संपन्न हुआ? सात चरण में, ऑप्शन नंबर डी। लोकसभा का गठन जो है वयस्क मताधिकार के आधार पर प्रत्यक्ष चुनाव द्वारा चुने गए जनता के प्रतिनिधि से होता है। लोकसभा में अधिकतम संख्या जो है 550 निर्धारित की गई है। इनमें से 530 राज्यों के प्रतिनिधि और 20 संघ राज्य क्षेत्र के प्रतिनिधि होते हैं। वर्तमान में लोकसभा में पाँच सदस्य, जिनमें से देखेंगे तो 524 सदस्य राज्यों में से और उन्नीस सदस्य जो है आपके संघ राज्य क्षेत्र से हैं। मूल संविधान में लोकसभा की सदस्य संख्या जो है पाँच निश्चित किया गया है। लोकसभा का कार्यकाल जो है पाँच वर्ष का होता है। संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता जो है लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। अनुच्छेद पचहत्तर क्लाउज तीन के अनुसार मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति जो है सामूहिक रूप से उत्तरदायी होते हैं। नोट, एक सौ चारवें संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस द्वारा जनवरी 2020 में लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में एंग्लो इंडियन के लिए आरक्षित सीटों का प्रावधान समाप्त कर दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन मलेशिया का सोलहवां राज्य राजा बना है? सोलहवां राजा बना है तो नाम हो जाएगा Sultan Abdullah, option number B.
सुल्तान मुहम्मद अचानक पद त्याग के बाद जो है सुल्तान अब्दुल्ला को मलेशिया का सोलहवां राजा जो है बनाया गया है। इसमें कुछ मैथ का भी क्वेश्चन दिया गया है, तो आप जो है ग्रुप ज्वाइन करेंगे। वैसे बिहार दरोगा जो है टेलीग्राम पे ग्रुप बनाता बनाया गया है, उसमें आपको डेली बेसिस पे सेट दिया जाता है। अगर आप अभी तक ज्वाइन नहीं हुए हैं तो ज्वाइन कर लीजिए। ये रहा WhatsApp number eight seven five six five four six five double three. आप इस पर जो है बिहार दरोगा लिख करके मैसेज कीजिएगा, आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगा। निम्नलिखित में से किसने विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किया है? आंसर होगा फैराडे, ऑप्शन नंबर बी। किसी बंद परिपथ से होकर गुजरने वाले चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन करने पर विद्युत का विद्युत धारा उत्पन्न होती है। विद्युत धारा उत्पन्न होने की इसी घटना को विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहा जाता है। फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के दो नियम हैं, जिसमें से पढ़ते हैं। जब किसी कुंडली से संबंधित एक प्रेरित विद्युत विद्युत बाहल विद्युत वाहक बल की उत्पत्ति हो जाती है, चुंबकीय फ्लक्स में प्रेरित विद्युत वाहक बल परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होता है। प्रेरित धारा वाहक बल इतना दिया गया है। हृदय के लिए कृत्रिम पेसमेकर, डायनेमो, ट्रांसफार्मर आदि में विद्युत चुंबकीय प्रेरण का प्रयोग किया जाता है। जलराशि जो स्पेन एवं फ्रांस दोनों ही साथ तटीय क्षेत्र बनाती है, वो आपका दर पूछ रहा है, तो आपका बिस्के की खाड़ी होगा, ऑप्शन नंबर डी। उत्तरी अटलांटिक महासागर में सेल्टिक सागर के दक्षिण में बिस्के की खाड़ी जो है अवस्थित है और नॉर्वेजियन सागर नॉर्वे के उत्तर पश्चिम में अवस्थित अटलांटिक महासागर का सबसे उत्तरी भाग है। कैस्पियन सागर दुनिया का सबसे बड़ा अंतर्देशीय जल निकाय है, जिसे दुनिया का सबसे बड़ी झील या पूर्ण विकसित समुद्र के रूप में वर्गीकृत किया गया है। कैस्पियन सागर यूरोप और एशिया के साथ मिलकर, सॉरी फिर से पढ़ लेंगे इसको हम। कैस्पियन सागर यूरोप और एशिया के साथ स्थित काकेस काकेसस पर्वत पर्वत के पूर्व में और मध्य एशिया के बृहत मैदान के पश्चिम में स्थित है। बोथनिया की खाड़ी बाल्टिक सागर के सबसे उत्तरी छोर पर अवस्थित है। यह फिनलैंड के पश्चिमी तट व स्वीडन के पूर्वी तट की तट, तटीय सीमा बनाती है। नेक्स्ट के वाल मालविकाग्निमित्रम के लेखक कौन है? तो यह है कालिदास, ऑप्शन नंबर सी। इस नाटक में माल मालव देश है ना, मालव देश की राजकुमारी मालविका तथा विदिशा के राजा जो है अग्निमित्र का प्रेम व उनके विवाह का वर्णन है। कालिदास की अन्य उल्लेखनीय कृति जैसे मेघदूत, अभिज्ञान शाकुंतलम, कुमार संभवम और रघुवंशम है। बाणभट्ट हर्षचरित्र का दरबारी कवि था, जिन्होंने कादम्बरी और हर्षवर्धन के जीवनी पर अधिकारित है ना आधारित हर्ष हर्षचरित जो है की रचना किया था। कबीर की रचनाओं में प्रमुख जो है बीजक, रमैनी शब्द है। सूरदास की कृति की बात करते हैं तो साहित्य लहरी और सूर सागर है।
अगला कि पुनगानूर एक नाम है किसका? तो ये है आपका गाय का, ऑप्शन नंबर सी, ये आपका नस्ल है। पुनगानूर गाय की एक नस्ल होने के साथ साथ आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले का एक कस्बा यानी शहर है। Jamunapari, Boer goat, Barbari, Beetal, Malabari, Jafrana, Sirohi आदि सब जो है बकरियों की प्रमुख नस्ल है। मुर्रा, जाफराबादी, नीली रावी, भदावरी, नागपुरी, मेहसाना ये सब जो है भैंस की प्रमुख नस्ल हैं। भारत में पाए जाने वाले हाथी एलिफस मैक्सिमम, सिग्नल एशियाई हाथी और ग्रेट इंडियन एलिफेंट के एक उप प्रजाति हैं। हाथियों के संरक्षण, गैरकानूनी शिकार और तस्करी को रोकने के लिए या फिर रोकने के उद्देश्य से पूरा विश्व में 12 अगस्त को हाथी दिवस मनाया जाता है। हाथियों का दिमाग जो है सबसे बड़ा होता है। हालांकि नोंग क्रेम डांस फेस्टिवल 2019 का आयोजन निम्नलिखित में से किस राज्य में किया गया है? तो ये मेघालय में किया गया है। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ये होगा मेघालय, आप अच्छे से याद रखिएगा। और यह फेस्टिवल प्रत्येक वर्ष नवंबर में पाँच दिनों तक मेघालय में किया जाता है। इस फेस्टिवल में अच्छी फसल, शांति और समुदाय को समृद्धि के लिए प्रार्थना की जाती है। शिलांग के खासी हिल्स के निवासियों द्वारा उत्साह से इस फेस्टिवल का जो है आयोजन किया जाता है। आगे देखेंगे आपका मैथ का प्रश्न दिया गया है। चौबीस नंबर है कि समाचार पत्र राष्ट्र गोप्तार सच बताने वाला यह संबंध निम्नलिखित में से किस धर्म के सुधारों से था? तो पारसी हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। यह समाचार पत्र आंग्ल गुजराती पारसी धर्म में सुधार हेतु दादा भाई नौरोजी एवं खरदेश है ना खरसेद जी कामा द्वारा जो है प्रकाशित किया गया था। Dada Bhai Naoroji grand old man of India भी कहा जाते हैं या फिर कहे जाते हैं। दादा भाई नौरोजी जो है तीन बार अठारह सौ छियासी, अठारह सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छः में जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता जो है दोस्तों किए थे। और ये क्वेश्चन मैंने कल जो है यानी आज के सेट सुबह में मैंने करवाया था। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प समरूपी अंगों का उदाहरण नहीं है? आंसर होगा बंदर के हाथ नहीं है, बाकी चमगादड़ के पंख, पक्षी के पंख और कीट के पंख होगा। देखिए प्राणियों के वे अंग जिनकी आधारभूत संरचना एक जैसी होती है परंतु उनके कार्यों उनके कार्य जो है अलग अलग होते हैं, समजात अंग कहलाते हैं। समजात अंग के कुछ उदाहरण जैसे पक्षी के पंख तथा घोड़े के अग्रपाद, मनुष्य के भुजा तथा गाय के अग्रपाद, मेढक के अग्रपाद तथा पक्षी के पंख। प्राणियों के वे अंग जो समान कार्य करते हैं तथा देखने में भी समान हैं लेकिन उनकी उत्पत्ति व संरचना भिन्न है, समरूप अंग कहलाते हैं। समरूप समरूप अंग के कुछ उदाहरण जैसे कीट के पंख तथा पक्षी के पंख, कीट के पंख तथा चमगादड़ के पंख, चने के पौधों की लता तथा मटर के पौधों की लता होगा।
कैबिनेट मिशन प्लान की योजना के तहत संविधान सभा गठन हुआ, तो ये आपका हुआ है नवंबर 1946 में, option number B. Cabinet mission के प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली द्वारा संविधान सभा की स्थापना एवं अन्य समस्याओं पर भारतीयों से विचार विमर्श करने के लिए भेजा गया था। यह 24 मार्च 1946 को दिल्ली पहुंचा। इस मिशन में जो है तीन सदस्य सदस्य थे, जिसमें से आपका लॉर्ड पैथिक लॉरेंस, ये भारत के सचिव, सर स्टेफोर्ड क्रिप्स ये अध्यक्ष थे बोर्ड ऑफ ट्रेड का, और ए बी अलेक्जेंडर नौसेना। ये देखिए इसका फुल आ, मतलब ट्रिक देखेंगे तो काल जो है इसका ट्रिक होगा, आप इसको सेट कर लीजिएगा। शुरुआत में कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने ही कैबिनेट मिशन प्लान को स्वीकार किया, किंतु बाद में मुस्लिम लीग ने इसे अस्वीकार कर दिया और पाकिस्तान के निर्माण के लिए 16 अगस्त 1946 से प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस प्रारंभ की गई। निम्नलिखित में से कौन सी उष्मा की इकाई नहीं है? उष्मा की कौन सी इकाई नहीं है? तो फोन नहीं है। देखिए फोन जो है ध्वनि या शोर की प्रबलता स्तर की इकाई है। कैलोरी ऊर्जा और उष्मा की जूल, कार्य व उष्मा की तथा बीटीयू उष्मा की परंपरागत इकाई है। एक ग्राम जल का तापमान वन यानी एक डिग्री सेल्सियस तक बढ़ाने के लिए आवश्यक उष्मा की मात्रा कैलोरी है। एक कैलोरी 4.186 जूल के बराबर होता है। कैलोरी के मान की बात करते हैं 0.24 कैलोरी होता है। एक पौंड जल का ताप जो है एक डिग्री फ़ारेनहाइट बनाने फॉरेन बढ़ाने के लिए आवश्यक उष्मा की मात्रा जो है one B T H dot U कहलाता है। One B T H U dot दो सौ बावन कैलोरी के बराबर होता है। भारत में दोबारा चीता लाने के लिए राष्ट्रीय बाघ संरक्षण अथॉरिटी निम्नलिखित में से किस देश से चीता लाने की योजना बना रही है? तो ये आपको हो जाएगा नामीबिया। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी होगा। वर्ष 2000 2022 में आठ चीतों को लाया गया था, जिसे मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में रखा गया। उन्नीस सौ सैंतालीस में छत्तीसगढ़ के कोरिया जिला में भारत के आखिरी चित्तीदार चीता की मृत्यु हो गई थी। सन उन्नीस सौ बावन ईस्वी में देश से इस पशु को विलुप्त घोषित किया गया है। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण अथॉरिटी केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय के अधीन एक एक जो है संवैधानिक निकाय है। भारत में चीता दोबारा लाने की परियोजना जो है परियोजना की परिकल्पना 2012 ईस्वी में की गई थी। टाइगर टास्क फोर्स की सिफारिश के बाद दिसंबर 2005 में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण अथॉरिटी की स्थापना की गई। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस जो है 29 जुलाई को मनाया जाता है। भारत ने डैश को सहायता देने के लिए ऑपरेशन समुद्र मैत्री चलाया है, तो ऑप्शन नंबर बी होगा इंडोनेशिया जो है इसका सही आंसर होगा इंडोनेशिया।
देखिए, ऑपरेशन समुद्र मैत्री इंडोनेशिया के सुलावेसी में अक्टूबर 2018 को आए भूकंप और सुनामी पीड़ितों के राहत व सहायता हेतु जो है भारत द्वारा चलाया गया। अगला कि सिस्मोलॉजी भूकंप के अध्ययन व पृथ्वी के अंदर भूकंपीय तरंगों तरंगों के प्रसार से संबंधित है। रिंग ऑफ फायर, जिसे सरकम और पैसिफिक बेल्ट या पैसिफिक रिंग ऑफ फायर भी कहा जाता है, विश्व में भूकंप का सबसे अधिक सक्रिय क्षेत्र इसकी अवस्थिति प्रशांत बेसिन में है। भूकंप की तीव्रता रिएक्टर स्केल द्वारा मापी जाती है, जिसका विकास अमेरिकी वैज्ञानिक चार्ल्स रिटर ने 1935 ईस्वी में किया है। भूकंप की तीव्रता मापने वाले यंत्र कुछ दिया गया, जैसे आपका देखेंगे त्रोसी फेरल स्केल, मार्केली स्केल और रिएक्टर स्केल होगा। लोथल किस नदी के किनारे या फिर लोथल जो है किस नदी के निकट में स्थित है? भोगवा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए, हड़प्पा कालीन स्थल लोथल गुजरात सिंधु सभ्यता का एक प्रमुख बंदरगाह था। लोथल को लघु हड़प्पा या फिर लघु मोहनजोदड़ो भी कहा जाता है। लोथल से चावल उपजाने के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। सिर्फ लोथल शहर के दरवाजे मुख्य सड़क की ओर खुलते थे। अग्निकुंड लोथल एवं कालीबंगा दोनों स्थल से जो है प्राप्त हुए हैं। सतलज नदी पर रोपड़ घग्गर नदी पर कालीबंगन, रावी नदी पर हड़प्पा सिंधु नगर जो है स्थित है। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से कौन सी याचिका का उल्लेख नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी हो गया, आदेश नहीं है। अनुच्छेद बत्तीस में बत्तीस के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय के पांच प्रकार के आप बोल सकते हैं रीट निकालने की शक्ति है, जैसे बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण और अधिकार परीक्षा होगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत मौलिक अधिकार को परिवर्तित कराने के लिए नागरिकों को उच्चतम न्यायालय में याचिका आवेदन करने का प्रावधान है। संविधान के अनुच्छेद 226 के अंतर्गत उच्च न्यायालय में रीट याचिका दाखिल करने का अधिकार नागरिकों को प्राप्त किया गया है। उच्च न्यायालय किसी अधीनस्थ न्यायालय, अधिकरण या राज्य के किसी प्राधिकरण को ऐसे रीटें, आदेश तथा निर्देश जारी कर सकता है जो नागरिकों के मूल अधिकारों के परिवर्तन के लिए आवश्यक हैं। अनुच्छेद 124 में उच्चतम न्यायालय के गठन का प्रावधान किया गया है, ये भी आप अच्छे से याद रखिएगा। भारत में पहली आर्थिक जनगणना कब किया गया था? देखिए, पहली आर्थिक जनगणना आप सभी को पता होगा, आंसर आप लोगों ने कर दिया होगा उन्नीस सौ सतहत्तर में, ऑप्शन नंबर आपका ए होगा। पहली आर्थिक जनगणना केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा किया गया था। आर्थिक जनगणना में उत्पादन की इकाई, इकाइयों का प्रतिष्ठानों की संख्या, कार्यरत व्यक्तियों की संख्या, वित्त या स्रोत एवं स्वामित्व के प्रकार जैसे पहलुओं को शामिल किया गया। सातवीं आर्थिक जनगणना का संचालन सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय द्वारा जो है किया गया था।
आगे हमारा है कि सातवीं आर्थिक जनगणना में आंकड़ों के संग्रहण, सत्यापन, रिपोर्ट सृजन एवं प्रसार के लिए आईटी आधारित डिजिटल प्लेटफॉर्म का जो है उपयोग किया जा रहा है। 29 जुलाई 2019 से सातवीं आर्थिक गणना, गणना त्रिपुरा राज्य से आरंभ किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारत के उपराष्ट्रपति चुने जाने की अर्हता के जो है संबंध में सही नहीं है? तो ऑप्शन नंबर सी होगा, वह लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए जो है अहिर्त है ना, अहिर्त है। ऑप्शन नंबर जो है आपका सी होगा। उपराष्ट्रपति चुने जाने की अर्हता कुछ दिया गया है, जैसे 35 वर्ष की आयु पूरा कर चुका हो, भारत का नागरिक हो, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए योग्यता हो, केंद्र सरकार, राज्य सरकार या किसी स्थानीय प्राधिकरण के अंतर्गत किसी लाभ के पद पर न हो। अगला कि ऑलिव रिडले सागरी कछुआ को डैश के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर जो है आपका पैसिफिक रिडले सागरीय कछुआ हो, हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। आईयूसीएन ने ओविल रिडले भारत सागरी कछुआ को संकटपन्न की श्रेणी में जो है सूचीबद्ध किया है। ग्रीन सागरीय कछुआ अमेरिका के हवाई द्वीप यानी प्यू प्यूर्टो रिको, वर्जिन द्वीप समूह और फ्लोरिडा फ्लोरिडा के पूर्वी तट पर देखे जाते हैं। अगला है कि कैंपस रिडले सागरी कछुआ, जिसे अटलांटिक रिडले सागरी कछुआ भी कहते हैं, सागरी कछुए की एक दुर्लभ प्रजाति तथा यह भी गंभीर रूप से जो है संकटग्रस्त है। हालांकि हॉक्सबिल सागरी कछुआ का उनकी संकीर्ण व नुकीली चोंच के कारण जो है हॉक हॉक्सबिल सागरी कछुआ रखा गया है। हॉक्सबिल सागरी कछुआ उष्णकटिबंधीय महासागरों में मुख्यतः प्रवाल भित्ति के क्षेत्रों में दोस्तों ये आपका पाया जाता है। अगला कि मानव शरीर में गुब्बारे नुमा संरचनाएं जिन्हें डैश कहा जाता है, श्वसन के दौरान गैसीय आदान प्रदान के लिए सतत प्रदान करती है। तो ऑप्शन नंबर जो है आपका एल्वियोली हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे 35 का तो सी सही होगा, एल्वियोली। देखिए मानव शरीर के फेफड़े में गुब्बारे नुमा संरचना जिन्हें एल्वियोली कहा जाता है और श्वसन के दौरान गैसीय आदान प्रदान के लिए जो है सतत प्रदान करती है। अगला कि साइनस खोपड़े की हड्डी के घने सिक्के में सॉरी घने हिस्से में हवा से भरा एक गुहा कैविटी होता है। श्वास नली मनुष्य, पशुओं और पक्षियों के शरीर में वह नली होती है जो गले की स्तन ग्रंथि है ना, स्तर ग्रंथि लैरिक्स को फेफड़ों से जोड़ती है। श्वास नली मुख से फेफड़ों तक हवा पहुंचाने के रास्ते का एक महत्वपूर्ण भाग है। कुपिका वायु में ऑक्सीजन का दाब सैंतीस एम एम एच जी होता है, जबकि सीरा कोशिका के रक्त में ऑक्सीजन का दाब 46 एम एम एच जी होता है। नाक श्वसन मार्ग का प्रथम अंग है। ग्रसनली पाचन व श्वसन तंत्र दोनों के अंतर्गत आती है।
वायु ग्रसनली से होते हुए श्वासनली में पहुंचते हैं। श्वासनली वक्षगुहा से विभाजित होकर दो श्वसनियों से श्वसनियों में जो है बढ़ जाती है। इनका अंतिम छोर वायु के वायुकोश में खुलता है। प्रत्येक वायुकोश फेफड़ों की संरचनात्मक एवं कार्यिकी इकाई होती है। फेफड़ों के एल्वियोली में बाहर एल्वियोली में बाहर से की बाहर से ली गई वायु में उपस्थित O2 तथा एल्वियोली के ऊपर मौजूद कोशिकाओं में प्रवाहित अशुद्ध रक्त में जो है उपस्थित ओ सी ओ टू का श्वसन झिल्ली द्वारा होने वाला आदान प्रदान गैस विनिमय कहलाता है, जैसे विनिमय विचरण विधि द्वारा जो है होता है। श्वसन की दर वयस्क मनुष्य में 12 से 15 बार प्रति मिनट तथा शिशुओं में 44 बार प्रति मिनट होता है। जैसे जैसे ऊंचाई पर जाते हैं हवा का घनत्व तथा ऑक्सीजन की मात्रा घट घटती जाती है। इस कारण जो है रक्त में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, जिसे जो है हाइपोक्सिया कहते हैं। रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आने से श्वसन की गति बढ़ जाती है। अगला हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही नहीं है, यानी हमारा गलत क्या है। इथेनॉल पानी में घुलता है, ये गलत हो जाएगा। इथेनॉल पानी और कई कार्बनिक यौगिकों के साथ जो है आसानी से घुल जाता है। इथेनॉल कमरे के तापमान पर तरल होता है और इथेनॉल को सामान्यतः अल्कोहल भी कहता है या फिर कहा जाता है। इथेनॉल का इस्तेमाल आयोडीन में किया जाता है। पेंट, लाह और वार, वार्निश के उपयोग के लिए जो है इथेनॉल एक प्रभावी विलायक होता है। इथेनॉल किण्वन का एक प्राकृतिक सह उत्पाद है। एथिलीन है ना, एथिलीन के जल योजन से इथेनॉल का उत्पादन किया जाता है। छाछठवां सीनियर पुरुष राष्ट्रीय कबड्डी चैंपियनशिप 2019 किसने जो है जीता है? आंसर होगा महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर बी होगा। निम्नलिखित में से किसके द्वारा स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन 2019 जो है आयोजित किया गया था? तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय, ऑप्शन नंबर जो है आपका सी सही आंसर होगा। देखिए, स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन छात्रों को दैनिक जीवन में आने वाले दबाव, समस्याओं, बाधाओं आदि के समाधान हेतु एक राष्ट्रव्यापी मंच प्रदान किया जाता है। स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन 2020 के मंच छात्रों को विभिन्न मंत्रालय, विभागों, उद्योग, सार्वजनिक उपक्रमों तथा गैर सरकारी संगठन के अंतर्गत अंदर आने वाले चुनौतियों पर काम करने का अवसर मिलेगा। पहले तीन संस्करण और नवाचार को बढ़ावा देने में जो है बेहद सफल साबित हुए हैं। डैश के सदस्य को सामान्यतः हरित शैवाल कहते हैं। आंसर होगा क्लोरोफाइटा, ऑप्शन नंबर बी। देखिए, हरित शैवाल उच्च रक्तदाब से पीड़ित व्यक्तियों के लिए लाभदायक है। शैवालों के अध्ययन को जो है फाइकोलॉजी कहा जाता है। बर्फ पर पाए जाने वाले शैवाल को जो है क्रिप्टोफाइट्स कहते हैं। चट्टान पर पाए जाने वाले शैवाल को जो है लिथोफाइट्स कहते हैं। जापान के निवासी पोरफाइरा नामक शैवाल का प्रयोग जो है भोजन के रूप में करते हैं। अगला है कोड्रस नामक शैवाल से आइरिस अगर प्राप्त किया जाता है, जिसका उपयोग चॉकलेट बनाने में किया जाता है।
अगर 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 पदार्थ है ना, अगर पदार्थ पदार्थ लाल शैवाल से प्राप्त किया जाता है जो प्रयोगशाला में पौधे के संवर्धन और आइसक्रीम आदि में प्रयुक्त होता है, अगर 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 ग्रेस ग्रेसिलेरिया तथा जेलिडियम नामक शैवाल से प्राप्त किया जाता है। अगार अगार होना चाहिए। अगला है कि लेमिनेरिया नामक शैवाल से आयोडीन प्राप्त किया जाता है। अगला कि नास्टोक, एनाबीना आदि शैवाल नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता रखते हैं। ये वायुमंडल की नाइट्रोजन का जो है स्थिरीकरण करते हैं। अगला है आपका सारगा सारगासमस सारगासमस नामक भूरी शैवाल तथा कुछ अन्य लाल शैवाल का उपयोग मवेशियों के चारा के रूप में दोस्तों ये किया जाता है। आगे हमारा कुछ पॉइंट है, जैसे बोला कि सिफेलियोरोस नामक शैवाल चाय के पौधों पौधों पर लाल किट नामक पादप रोग जो है उत्पन्न करते हैं। मैक्रोसिस्टिस और नेरियोसिस्टिस को ग्लैंट कीप कहते हैं। क्लोरोफाइसी हरा वर्णक, रोडोफाइसी लाल वर्णक और फियोफाइसी जो है आपका भूरा वर्णक। शैवाल में भोज्य पदार्थ का संचय मण्ड के रूप में करता है। अगला कि ट्यूरिंग अवार्ड किस क्षेत्र से संबंधित है? ट्यूरिंग अवार्ड तो कंप्यूटर विज्ञान एवं एआई हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इस अवार्ड को कंप्यूटर क्षेत्र का जो है नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। ट्यूरिंग अवार्ड 2019 से जो है बॉब मेटकॉफ को मिला है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार सिनेमा जगत का सर्वोच्च पुरस्कार है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस यानी कौन सी पर्वत जो है श्रृंखला नेपाल से संबंधित नहीं है? तो आपको हो जाएगा अराकान अराकान योमा नहीं है। देखिए म्यांमार में स्थित म्यांमार में स्थित अराकान योमा में नागा हिल्स यानी भारत वर्मा सीमा, चीन हिल्स उत्तर पश्चिम वर्मा और पटकाई श्रृंखला भारत के पूर्वोत्तर में बर्मा के साथ लगी अंतर्राष्ट्रीय सीमा क्षेत्र शामिल हैं। अराकान योमा श्रृंखला का कुछ भाग बंगाल की खाड़ी में डूबा हुआ है तथा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के रूप में फिर से उभरी है। ग्रेट हिमालय को हिमाद्री अर्थात सर्वोच्च या वृहद हिमालय कहा जाता है। यह हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है या फिर सबसे ऊंची श्रेणी है। ग्रेट हिमालय में ही विश्व की सबसे ऊंची पर्वत एवरेस्ट नेपाल है। महाभारत श्रेणी, हिमाचल श्रेणी, पीर पंजाल लघु या मध्य हिमाचल पर्वत श्रेणी का भाग है। शिवालिक श्रृंखला हिमालय का नवीनतम भाग है, इसे निम्न या बाह्य हिमालय भी कहा जाता है। डैश ओलंपिक के लिए चेट्टी रोबोट किस देश ने अनावरित किया है? तो आंसर होगा जापान। 24 जुलाई से 9 अगस्त तक जापान ओलंपिक 2020 के आयोजन में चेट्टी रोबोट का उपयोग किया गया। यह रोबोट जापानी कंपनी टोयोटा द्वारा जो है बनाया गया है। यह रोबोट लोगों को उनकी सीटों की ओर निर्देशित जो है करेगा। यह रोबोट लोगों को उनकी ये तो हो गया प्रासंगिक सूचनाओं के साथ साथ यह रोबोट पेय व खाद्य पदार्थ के डिलीवरी को भी सुनिश्चित करेगा।
ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल या ओलंपियाड पहली बार अठारह सौ छियानवे ईस्वी में आयोजित किया गया था। इसका आयोजन जो है प्रत्येक चार वर्ष में होता है। तारों का टिमटिमाना चारों तारों को रोशनी के वायुमंडल में से डैश के कारण होता है, तो ये आपका अपवर्तन हो जाएगा, ये सही होगा। जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो अपने पथ से विचलित हो जाती है। यह घटना प्रकाश का अपवर्तन है। अपवर्तन के कारण जल के भीतर पड़ी हुई मछली अपने वास्तविक गहराई से कुछ ऊपर उठ उठी हुई जो प्रतीत होती है। अपवर्तन के फलस्वरूप ही द्रव में असंतः डूबी हुई सीधी छत छड़ जो है टेढ़ी दिखाई पड़ती है। सूर्योदय के कुछ समय पहले तथा सूर्यास्त के थोड़े समय बाद तक सूर्य जो है क्षितिज के नीचे होने पर हमें दिखाई पड़ता है। अपवर्तन के कारण ही परिणाम है। अगला कि जल जल से भरे बर्तन के पेंदी में पड़े सिक्के का थोड़ा ऊपर उठा हुआ प्रतीत होता है, वो जो आपका अपवर्तन की घटना होता है। अपवर्तन की वजह से आपका ऊपर उठा हुआ जो है दिखाई पड़ता है। कोई वस्तु यदि स्थिर है या निश्चित वेग से एक सीधी रेखा पर गति कर रही है तो यदि उस वस्तु यदि उस पर कोई बाह्य बल नहीं लगाया जाए तो वह अपनी प्रारंभिक अवस्था में ही बनी रहती है। यह कथन किसका है? तो न्यूटन का गति का प्रथम नियम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। न्यूटन के गति के प्रथम नियम प्रत्येक वस्तु विरामावस्था या सरल रेखा पर एक समान गति की अवस्था में तक रहती है जब तक कि उस पर लगे बाह्य बल के द्वारा वह अपनी अवस्था में परिवर्तन के लिए बाध्य न हो। अगला हमारा है गुजरात के भुज में विनाशकारी भूकंप की उत्पत्ति किस वर्ष में हुआ था? 2001 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। यह भूकंप 26 जनवरी को बावनवें वर्ष गणतंत्र दिवस पर आया, जो दो मिनट तक जो है चलता रहा। भौगोलिक आंकड़े के अनुसार भारत की लगभग चौवन परसेंट भूमि भूकंप के जो है चपेट में आ गया। भारत में भूकंप की उच्च आवृत्ति और तीव्रता का कारण जो है भारतीय प्लेट का सैंतालीस एम एम की दर जो है से खिसकता है। और भूकंप के उद्भव स्थान को भूकंप का केंद्र कहते हैं। अधिकेंद्र भूकंप के केंद्र के ठीक ऊपर पृथ्वी के सतह पर स्थित बिंदु को कहते हैं। राष्ट्रीय उद्यान जो भारत एवं नेपाल के सीमा पर गंडक नदी के तट पर स्थित है वो आपका कौन सा है? तो वाल्मीकि नेशनल पार्क हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। यह एक टाइगर रिजर्व और वन्यजीव अभ्यारण्य है। बिहार के पश्चिमी चंपारण जिले में अवस्थित इस उद्यान को श्रेणी टू में जो है रखा गया है। Great Himalayan national park Himachal Pradesh राज्य के कुल्लू क्षेत्र में स्थित है। Hemis high altitude national park Bharat के पूर्वी लद्दाख केंद्र शामिल केंद्र में शामिल में उच्च अक्षांश पर अवस्थित राष्ट्रीय उद्यान है। नंदा देवी नेशनल पार्क उत्तर भारत यानी उत्तराखंड में नंदा देवी शिखर आपका इकतीस सौ उनतालीस मीटर के आसपास में स्थित है।
2020 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी करेगा कौन? तो वो जापान हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया ने ओलंपिक खेल की मेजबानी दो बार उन्नीस सौ छप्पन मेलबॉर्न, दो हज़ार दो हज़ार में जो है सिडनी में किया। 1924 में भारतीय ओलंपिक परिषद की स्थापना की गई। यह सम, यह परिषद के प्रथम अध्यक्ष जो है जे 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 टाटा थे। तैंतीसवां ओलंपिक खेल 2024 का आयोजन जो है पेरिस तथा चौंतीसवां जो है ओलंपिक खेल अट्ठाईस में लॉस एंजल्स यानी यूएसए में तथा पैंतीसवां ओलंपिक जो है आपका ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया प्रस्तावित है। 1960 में टीवी पर ओलंपिक खेल का प्रसारण जो है रोम ओलंपिक में किया गया। एक ही ओलंपिक में सर्वाधिक पदक जीतने वाले पुरुष खिलाड़ी जो है अमेरिका के तैराक माइकल फेल्प्स हैं, है ना, फेल्प्स हैं। अगला है कारकोट राजवंश का संबंध निम्नलिखित में से किस इतिहास से था? आंसर होगा Jammu Kashmir, option number B जो है सही आंसर होगा, जम्मू कश्मीर सही होगा। हर्षवर्धन के जीवन काल में दुर्लभ वर्धन में कारकोट वंश की स्थापना की गई। कारकोट राजवंश के प्रसिद्ध राजाओं में ललितादित्य और मुक्तापीठ तथा विनयादित्य जयापीठ का नाम मुख्य रूप से लिया गया। प्रसिद्ध चीनी यात्री वेनसांग दुर्लभ दुर्लभ वर्धन के समय कश्मीर आया था। कारकोट पुराणों में वर्णित एक प्रसिद्ध नाग का नाम था। कारकोट राजवंश के बाद कश्मीर पर उत्पल वंश का जो है शासन स्थापित हुआ था। विद्युत विभवांतर का एसआई मात्रक क्या है या फिर एसआई इकाई क्या है? इसका आंसर आपका हो जाएगा वोल्ट हो जाएगा, डी जो है सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन 2019 के रसायन विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार विजेताओं की सूची में नहीं है? आंसर होगा गोनी स्मिथ नहीं है। देखिए रसायन विज्ञान 2019 का नोबेल पुरस्कार जॉन बी गुडनेफ है ना, गुडनेफ, एम स्टैनली विटगम और अकीरा योशिनो को लिथियम आयन बैटरी के विकास के लिए दिया गया था। नोबेल पुरस्कार विजेता सभी क्षेत्रों के लिए, जैसे साहित्य की बात करते हैं तो सोली प्रूघोमे 1901, शांति की बात करते हैं 1901 में तो जीन हेनरी डुनांट एवं फ्रेडरिक पासी, रसायन की बात करते हैं तो 1901 में जो है आपका जैकबस हेनरिक्स मैन टी हॉफ, भौतिक जो है आपका 1901 विल्हेम कनराड रॉन्टजन, चिकित्सा की बात करते हैं तो एमिल एडोल्फ वॉन बेहरिंग होगा। अर्थशास्त्र की बात करते हैं तो उन्नीस सौ सड़सठ में आपका जो है रैगनर फिश और जॉन टिन टिन बर्गेन होगा। निम्नलिखित में से कौन मानव जीवन के सभी दुखों के नाश के लिए अष्टांगिक मार्ग की सलाह देते हैं? अष्टांगिक मार्ग की सलाह देते हैं। देखेंगे तो ऑप्शन नंबर सी होगा। देखिए बोला कि मानव जीवन के सभी दुखों के नाश के लिए गौतम बुद्ध के अष्टांगिक मार्ग के साधन जैसे सम्यक दृष्टि, उसके बाद सम्यक संकल्प, सम्यक वाणी, सम्यक कर्मकांड, सम्यक अजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति एवं सम्यक समाधि। बुद्ध द्वारा गृह त्याग को जो है महाविनिष्क्रमण कहा गया है। बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को जो धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। बुद्ध की मृत्यु को जो है महापरिनिर्वाण। ये देखिए तीनों क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है और तीनों को आपको याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा लॉर्ड कर्जन का योगदान नहीं था? ऑप्शन नंबर डी होगा सती प्रथा पर रोक। उन्नीस सौ उनतीस में लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने राजा राम मोहन राय के सहयोग से सती प्रथा को जो है गैर कानूनी घोषित किया था। लॉर्ड कर्जन की बात करेंगे तो 1899 से 1905 लॉर्ड कर्जन ने सैनिक प्रशिक्षण में जो है किचनर किचनर परीक्षा को शामिल कर सैन्य सुधार स्वरूप सेना की युद्ध क्षमता को बढ़ाया। लॉर्ड कर्जन ने भारत में पहली बार ऐतिहासिक इमारतों, धरोहर की सुरक्षा एवं मरम्मत के लिए भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना की। अकाल आयोग का गठन कर्जन ने सर एंटनी मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में किया था। कर्जन के कार्यकाल में ही 1904 में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम जो है पास किया गया। निम्नलिखित में से कौन 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में गठित डैश प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद नहीं थे। देखिए प्रारूप समिति के अध्यक्ष की बात करते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इस समिति में थे। आ, समिति के जो सदस्य थे N Gopal Swami Iyengar, Alladi Krishna Swami Iyer, Mohammad Saadulla, K M Munshi, B L Mitra और डी पी खेतान। प्रारूप समिति द्वारा जो है तैयार संविधान का प्रारूप संविधान सभा के अध्यक्ष के समक्ष इक्कीस फरवरी 1948 को पेश किया गया। डी पी खेतान की मृत्यु जो है उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में अड़तालीस के बाद जो है टी टी रामकृष्णाचारी को और बी एल मित्र के स्थान पर एन माधव राव को जो है प्रारूप समिति का सदस्य जो है बनाया गया। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार जो है बी एन राव ने दो सौ तिरालीस अनुच्छेद एवं तेरह अनुसूचियों वाले जो है संविधान का प्रथम प्रारूप तैयार किया। निम्नलिखित सूत्रों में से कौन सा कैल्शियम कार्बोनेट को निरूपित करता है? कैल्शियम कार्बोनेट को निरूपित करता है तो इसका आंसर जो है आपका बी होगा, C S U three calcium carbonate को निरूपित करता है। कैल्शियम कार्बोनेट एक रासायनिक यौगिक है जिसका रासायनिक सूत्र जो है सी एस यू थ्री होता है। कैल्शियम कार्बोनेट प्रकृति में कई रूप जैसे चूना पत्थर, खड़िया, संगमरमर आदि के रूप में पाया जाता है। बुझे चूने पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित कर या कैल्शियम क्लोराइड में सोडियम कार्बोनेट को मिलाकर कैल्शियम कार्बोनेट प्राप्त किया जा सकता है। कैल्शियम कार्बोनेट श्वेत रवेदार पाउडर होता है। यह जल में लगभग अविलय होता है। 1200 के पर गर्म करने पर यह विघटित होकर कार्बन डाइऑक्साइड देता है। कैल्शियम कार्बोनेट का उपयोग चूना बनाने में, टूथपेस्ट, दंतमंजन में, सीमेंट उद्योग आदि में किया जाता है।
अगला है कि तेरहवें ईस्ट एशिया समिट, पूर्वी एशिया सम्मेलन का आयोजन निम्नलिखित में से किस देश में किया गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा सिंगापुर। देखिए, पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन एशिया पैसिफिक क्षेत्र के 18 देशों के नेताओं द्वारा संचालित एक मंच है, जिसका गठन क्षेत्रीय शांति, सुरक्षा व समृद्धि के उद्देश्य से किया गया है। भारत शुरुआत से ही 2005 ईस्वी में सम्मेलन में भाग ले रहा है। पहला ईस्ट समिट का आयोजन जो है 14 दिसंबर 2005 को मलेशिया के कुआलालंपुर में किया गया है। निम्नलिखित में से कौन 1905 में बंगाल के विभाजन के समय भारत के वायसराय थे? तो लॉर्ड कर्जन, ऑप्शन नंबर जो है आपका डी होगा लॉर्ड कर्जन। देखिए, 20 जुलाई 1905 को अन्य स्रोत बीपीएससी चौसठवीं के अनुसार 19 जुलाई को शिमला में बंगाल के विभाजन की घोषणा की गई। बंगाल को दो प्रांतों में बांट दिया गया, पूर्वी बंगाल एवं असम प्रांत तथा पश्चिमी बंगाल। ढाका को पूर्वी बंगाल का मुख्यालय बनाया गया। लॉर्ड एल्गिन वन को बहा बहावी आंदोलन का जो है दमन किया गया। लॉर्ड एल्गिन द्वितीय ने कहा था कि भारत को तलवार के बल पर विजित किया गया और तलवार के बल पर ही इसकी जो है सुरक्षा की जाएगी। अगला कि इंटेंसिफाइड यानी तीव्र मिशन इंद्रधनुष का संबंध निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से है? कौन सा क्षेत्र से है बताइएगा। तो ऑप्शन नंबर देखिए आपका डी हो जाएगा, टीकाकरण हो जाएगा दोस्तों, टीकाकरण। तीव्र गहन मिशन इंद्रधनुष को पूरे भारत में 2 दिसंबर 2019 को I M I two point zero के नाम से जो है शुरुआत किया गया है। इस मिशन का उद्देश्य जो है दो वर्ष से कम उम्र के बच्चों और गर्भवती महिलाओं को आठ वैक्सीन रोकथाम योग्य बीमारियों से रक्षा बनाता है और रक्षा करना है। इस मिशन के अंतर्गत जो है टीकाकरण अभियान में तपेदिक मेनिंजाइटिस, खसरा, हेपेटाइटिस बी, टेटनस, काली खांसी और पोलियो माइलाइटिस और डिप्थीरिया के टीके जो है इसमें शामिल हैं। इस मिशन के अंतर्गत कुछ विशिष्ट रोग जैसे इमोफिल्स इमोफिलस इन्फ्लुएंजा और जापानी इंसेफ्लाइटिस के टीके भी बनाए जा रहे हैं। यह मिस, मिशन जो है दिसंबर 2019 से मार्च 2020 तक चलेगा। निम्नलिखित में से किस बीमारी का संबंध निक्षय पोषण योजना से है? आंसर होगा ट्यूबरक्लोसिस, टीबी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। निक्षय पोषण योजना का शुभारंभ अप्रैल 2018 से भारत के केंद्र सरकार द्वारा किया गया है। इस योजना का पर्यवेक्षण भारत सरकार के स्वास्थ्य एवं कल्याण विभाग द्वारा जो है किया गया है। निक्षय पोषण योजना के तहत प्रत्येक टीबी रोगियों को प्रत्येक माह जो है पाँच सौ रुपये दिया जाएगा। इस योजना के तहत नामांकित कुल मरीजों तथा लाभार्थियों की संख्या जो है तेरह लाख तक पहुंच गई है। केंद्र सरकार से वित्तीय सहायता प्राप्त करने के लिए रोगियों की आधिकारिक पोर्टल निक्षय पर अपना नाम जो है दर्ज करना यानी कराना होता है। अगला है कि रंगनाथिट्टू पक्षी अभ्यारण्य स्थित है कहाँ पर? तो ये आपका जो है कर्नाटक में देखने को मिलता है, कर्नाटक में। यह पक्षी अभ्यारण्य में 200 से अधिक पक्षियों की प्रजाति पाई जाती है। इस पक्षी बिहार में सफ़ेद सारस, उत्तरी क्षेत्रों में पाए जाने वाले चौड़ी चोंच वाली बतख।
खंजन आदि मध्य एशिया, साइबेरिया एवं हिमा हिमालय के प्रवा प्रवासी पक्षी हैं। पिछले वर्ष कृष्णा राजा सागर बांध का अतिरिक्त पानी छोड़ दिए गए पानी छोड़ दिए जाने के परिणाम स्वरूप इस अभ्यारण्य में उपस्थित सैकड़ों घोंसले जो है और द्वीप जो है जलमग्न हो गए। वर्ष 1940 में इस पक्षी विहार को पक्षी अभ्यारण्य जो है घोषित किया गया। 2022 में इसे जो है रामसर आर्द्र भूमि जो है घोषित किया गया। यह पक्षी अभ्यारण्य जो है श्रीरंगपट्टनम के निकट कावेरी नदी के तट पर स्थित है। नेचुरल हिस्ट्री के लेखक है कौन? तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों बताइएगा। इसका आंसर आपका प्लिनी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। नेचुरल हिस्ट्री पुस्तक में भारतीय पशुओं, पेड़ पौधों व खनिज पदार्थों का विवरण जो है या फिर विस्तृत जो है विवरण है। टॉलमी की पुस्तक जो है आपका जियोग्राफी यानी भूगोल। अरस्तु की कृति जो है हिस्ट्री ऑफ एनिमल, पॉलिटिक्स, उसके बाद रेटोरिक और यूडेमियन एथिक्स आदि है। सिकंदर महान अरस्तु के शिष्य थे। इतिहास के पिता जो है हेरोडोटस की कृति जो है हिस्टोरिका है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत के राष्ट्रीय खेल दिवस के बारे में सही है या फिर सही कथन कौन सा है? देखिए इसका आंसर आपका सी हो जाएगा, एक दो तीन। राष्ट्रीय खेल दिवस भारत में प्रतिवर्ष उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। यह मेजर ध्यानचंद के सम्मान में जो है मनाया जाता है और भारत के राष्ट्रपति इस दिन प्रतिभावना खिलाड़ियों का जो है सम्मान करते हैं। चलिए आगे हमारा है राष्ट्रीय खेल दिवस भारत में प्रतिवर्ष उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। यह मेजर ध्यानचंद के सम्मान में मनाया जाता है। भारत के राष्ट्रपति इस दिन जो है प्रतिभावना पर खिलाड़ियों का सम्मान करते हैं। इस दिवस के इस दिवस पर दिए जाने वाले चार पुरस्कार जैसे मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न पुरस्कार, इसका जो पुराना नाम है आपका राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, स्थापना जो है उन्नीस सौ बानवे। द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है स्थापना उन्नीस सौ पचासी, अर्जुन पुरस्कार जो है स्थापना उन्नीस सौ इकसठ, ध्यानचंद्र अचीवमेंट पुरस्कार इसका स्थापना जो है दो हज़ार दो होगा। अगला है पोकल्ली धान भारत के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में भी खबरों में था। इसका संबंध निम्नलिखित में किस राज्य से है? तो ये आपका केरल से हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। पोकल्ली धान की किस्म जो है लवणता सहिष्णुता यानी लवणीय जल में सुरक्षित के लिए प्रसिद्ध है। पोकल्ली धान को भारत सरकार ने दो हज़ार आठ में जीआई टैग टैग प्रदान किया। पोकल्ली केरल के अलेप्पी यानी आलपुला आलपुआ, त्रिशूर और एर्नाकुलम जिलों में लवणीय जल से भरे तटीय क्षेत्र में उगाए जाने वाली चावल की किस्म है। गहरे जलीय क्षेत्र में चावल की एक किस्म अपने आप को जीवित रखने के लिए दो मीटर की लंबाई तक जो है बढ़ जाती है। पोकल्ली धान अपने दुर्लभ स्वाद, बड़े आकार और उच्च प्रोटीन धारण के लिए जो है प्रसिद्ध है।
निम्नलिखित कथनों में से कौन आपका सही है? तो देखिए ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ट्राई की स्थापना जो है उन्नीस सौ सत्तानवे में किया गया है। ट्राई की स्थापना संसद द्वारा पारित कानून द्वारा जो है की गई है। ट्राई की स्थापना का उद्देश्य जो है आपका टेलीकॉम क्षेत्र को रेगुलेट करता है। Doctor R M Sharma TRAI के वर्तमान प्रमुख हैं। आगे हमारा है कि सर चार्ल्स वुड का डिस्पैच या वुड प्रेषण भारतीय इतिहास में डैश के क्षेत्र में जो है एक मील का पत्थर था, तो शिक्षा हो जाएगा। देखिए Charles Wood British East India Company के बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अध्यक्ष थे, है ना। चार्ल्स वुड्स द्वारा भारत के तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी को अठारह सौ चौवन में एक सुझाव पत्र भेजा, जिसे वुड्स डिस्पैच या वुड्स का घोषणा पत्र कहा गया है। यह एक व्यक्तिगत, संतुलित, विस्तृत एवं बहुआयामी शिक्षा प्रस्ताव था, इसलिए इसे भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। इसमें स्कूल स्तर की शिक्षा का माध्यम देसी भाषाओं एवं उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी बनाने, अंग्रेजी बनाए जाने का जो है सुझाव था। वुड्स डिस्पैच में इस बात का भी बल दिया गया है कि सरकारी शिक्षण संस्थाओं में दी जाने वाली शिक्षा जो है धर्मनिरपेक्ष हो। निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही है? तो देखिए भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इसरो के टेक्निकल लॉयजॉन यूनिट को जो है मॉस्को की स्थापना यानी मॉस्को में जो है स्थापना की मंजूरी दिया है। I T I T L U में इसरो के आधिकारिक प्रतिनियुक्ति होंगे। इसरो का गगनयान मानव अंतरिक्ष कार्यक्रम 15 अगस्त 2022 तक पूरा होने का लक्ष्य रखा गया है। आई टू एल यू में इसरो के आधिकारिक प्रतिनियुक्त होंगे। इसरो का गगनयान मैंने करवाई दिया है। देखिए I T L U से इसरो रूस और पड़ोसी देश के अंतरिक्ष एजेंसियों व उद्योगों की पारस्परिक सहयोग देने में सक्षम होगा। कम से कम सात दिनों के लिए जो है अंतरिक्ष में भेजेगा। यदि यह मिशन सफल हुआ तो भा, भारत मानव को अंतरिक्ष में भेजने वाला दुनिया का चौथा देश बन जाएगा। अमेरिका, रूस और चीन मानव को अंतरिक्ष में भेजने में सफल हो चुका है। गगनयान को लॉन्च करने के लिए जो है G S L V M K third है ना लॉन्च जो है व्हीकल का प्रयोग किया जाएगा। नीरज चोपड़ा निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़े हुए हैं? देखिए नीरज चोपड़ा की बात करते हैं दोस्तों, ये कौन से खेल से जुड़े हुए हैं बताइएगा। तो आप सभी को पता है भाला फेंक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी होगा भाला फेंक। नीरज चोपड़ा जो है टोक्यो ओलंपिक 2020 में 87.58 मीटर भाला फेंक कर स्वर्ण पदक जीतने वाले देश के पहले एथलीट बन गए। इनके सम्मान में भारत सरकार प्रतिवर्ष 7 अगस्त को भाला फेंक दिवस के रूप में जो है मनाने की घोषणा किया है। अगला कि हेप, हेप्टाथलॉन में सात स्पर्धाएं होती हैं और यह खेल पुरुष और महिलाओं दोनों की होती हैं। पहले दिन चार और दूसरे दिन इकतीस। स्वप्ना वर्मन महिलाओं की हेप हेप्टाथलॉन का स्वर्ण पदक जीतने वाले पहली भारतीय महिला बनी।
अचंता शरथ कमल का संबंध टेबल टेनिस से है, जिन्होंने राष्ट्रमंडल खेल 2022 में स्वर्ण पदक जीता। दीपक पुनिया स्वर्ण पदक छियासी किलोग्राम की फ्री स्टाइल राष्ट्रमंडल खेल 2022। रवि कुमार दहिया स्वर्ण पदक पुरुष सत्तावन वर्ग किलोग्राम फ्री स्टाइल राष्ट्रमंडल 2022 और दिनेश फोगाट जो हैं, विनेश फोगाट स्वर्ण पदक महिला तिरपन किलोग्राम फ्री स्टाइल राष्ट्रमंडल खेल 2022 आदि का संबंध जो है कुश्ती से है। अब यहाँ पर देखिए मिलान करके बताना है। अहमदाबाद मिल हड़ताल की बात करते हैं तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा 1918 होगा। खेड़ा सत्याग्रह की बात करते हैं तो ये आपका ये भी 1918 होगा। जलियांवाला बाग हत्याकांड आप सभी को पता है 1918 होगा, सॉरी 1919 होगा जलियांवाला बाग। और चंपारण जो है ये आपका 1917 होगा। तो ऑप्शन नंबर जो है डी सही आंसर होगा। इसको कर लेते हैं थोड़ा सा ताकि डिस्कशन क्लियर हो जाए। देखिए तीन कठिया पद्धति के विरुद्ध गांधी जी के नेतृत्व में बिहार के चंपारण जिले में सन 1917 में चंपारण सत्याग्रह गांधी जी के द्वारा जो है पहला सत्याग्रह था। चंपारण सत्याग्रह की सफलता के बाद गांधी जी का अगला प्रयोग 1918 में अहमदाबाद की एक कॉटन टेक्सटाइल मिल में अहमदाबाद मिल हड़ताल था। अहमदाबाद टेक्सटाइल मिल के मालिक और मजदूरों के बीच प्लेग बोनस को लेकर विवाद चल रहा था। खेड़ा सत्याग्रह गुजरात के खेड़ा जिले में अंग्रेजी सरकार द्वारा कर वसूली के विरुद्ध एक आंदोलन था। इसे प्रथम असहयोग आंदोलन भी कहा जाता है खेड़ा को। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस पंजाब के अमृतसर स्थित जलियांवाला बाग में वैसाखी के पावन पर्व को मनाने के लिए इकट्ठा हुए निहत्थे हजारों लोगों पर जनरल डायर ने अंधाधुंध यहाँ पर देखेंगे तो 1650 राउंड गोली चलवा दिया था। बहुत लोग जो है इसमें मृत हो गए थे। हिंद स्वराज्य के लेखक निम्नलिखित में से कौन थे? आंसर होगा महात्मा गांधी। ऑप्शन नंबर जो है बी होगा। देखिए हिंद स्वराज जो है 1909 में लिखा गया था। हिंद स्वराज को 1910 में ब्रिटिश सरकार द्वारा एक राजद्रोही पार्टी के रूप में जो है प्रतिबंधित कर दिया गया। बाल गंगाधर तिलक की रचना जो है the arc Arctic home in the Vedas एवं गीता रहस्य है। गांधी जी के राजनीतिक गुरु जो है गोपाल कृष्ण गोखले थे। लाल बहादुर शास्त्री की रचनाओं की प्रमुख बात करते हैं भारत की खोज, विश्व इतिहास की झलकियां एवं टुवार्ड फ्रीडम होगा। अगला कि खमसीन निम्नलिखित में से किस देश का स्थानीय पवन है? तो यह आपका मिस्र का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सहारा मरुभूति के दक्षिण में विशेषतः मिस्र में चलने वाली एक गर्म स्थानीय पवन है। जोंडा पवन अर्जेंटीना और उरुग्वे की स्थानीय पवन है जो अर्जेंटीना के एंडीज पर्वत के पूर्वी ढलान पर बहती है। चिनुक संयुक्त राज्य अमेरिका में चलने वाली गर्म और शुष्क स्थानीय पवन है। मिस्ट्रल रोन नदी के घाटी यानी फ्रांस स्पेन में चलने वाली ठंडी तथा शुष्क हवा है। हरमट्टन सहारा मरुस्थल के दक्षिण पश्चिम दिशा में चलने वाली गर्म तथा शुष्क हवा है। ये आपका मैथ का क्वेश्चन है।
अगला हमारा है कि जयप्रकाश पुल, जयप्रकाश पुल निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? तो ये आपको जाएगा गंगा नदी, ऑप्शन नंबर सी होगा। दीघा सोनपुर पुल बिहार में गंगा नदी पर एक रेल सड़क पुल है। लोकनायक जयप्रकाश नारायण को भारत छोड़ो आंदोलन के नायक के रूप में जाना जाता है। प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के खिलाफ 1970 के दशक में विपक्ष के लिए जेपी को याद किया जाता है। जेपी ने संपूर्ण क्रांति का आह्वान किया था। 1999 में उन्हें मरणोपरांत भारत रत्न से जो है सम्मानित किया गया है। 1965 में सार्वजनिक सेवा के लिए जेपी को मैग्सेसे पुरस्कार में भी दोस्तों प्रदान किया गया। निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क के सदस्य देश हैं? ऑप्शन नंबर ए जैसे बांग्लादेश होगा, भूटान होगा, उसके बाद नेपाल, फिर आपका श्रीलंका, पांचवा जो है आपका अफगानिस्तान होगा, है ना। तो आप इसको देख लीजिएगा। देखिए सार्क का मुख्यालय जो आपका नेपाल के काठमांडू में स्थित है। सार्क का प्रथम सम्मेलन ढाका में दिसंबर 1985 में हुआ था। प्रत्येक वर्ष 8 दिसंबर को सार्क का दिवस जो है मनाया जाता है। The South Asian Association for re re regional cooperation होगा इसका फुल फॉर्म। अगला है कि मयूर सुर्खियों में था क्योंकि इसे जी I tag दिया गया था। आंसर हो जाएगा गुड़ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। केरल के इडुक्की जिले में मिलने वाले मयूर गुड़ को वर्ष 2019 में भौगोलिक संकेत टैग प्रदान किया गया। मयूर गुड़ का निर्माण सर्दियों में पारंपरिक विधि द्वारा शुरू किया गया, इस कारण जो है इसे जी I tag प्रदान, जी I tag दोस्तों यहाँ पर जो है जी I tag के लिए जो है आपका चयनित किया गया था। मयूर गुड़ की बिक्री जो है केरल का वन विभाग कहलाता है। पद्म विभूषण सम्मानित छत्तीसगढ़ की तीजन बाई निम्नलिखित में से किससे जो है संबंधित हैं? तो ये आपका गायन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही होगा, गायन। ब्लू माउंटेन, ब्लू माउंटेन पर्वत शिखर भारत के जिस राज्य में स्थित है वो आपका कौन सा है? तो ये आपका मिजोरम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ए होगा मिजोरम। पूर्वोत्तर भारत की लुसाई पर्वतमाला में, एक सेकेंड, लुसाई पर्वतमाला में स्थित फोंगपुई को ही नीला पर्वत यानी कहा गया है ब्लू माउंटेन। फोंगपुई एक पवित्र पर्वत माना जाता है। इसका नाम लई भाषा से लिया गया है, जिसमें फोंग का मतलब घास भूमि या मर्म है ना, मर्म लिखा गया है, मर्ग होता है, या जो पुई का अर्थ महान है। फोंगपुई एक राष्ट्रीय उद्यान भी है। ब्लू माउंटेन की ऊंचाई इक्कीस सौ चौंसठ मीटर है। लुसाई पहाड़ियाँ जो मिजो पहाड़ियाँ भी कहलाती हैं, भारत के मिजोरम और त्रिपुरा राज्यों में स्थित एक पर्वतमाला और पर्वतमाला है जो पटकाई पहाड़ियों की एक उपश्रृंखला है।
अगला है कि वेरीनाग निम्नलिखित में से किस भारतीय नदी का उद्गम स्थल है? ऑप्शन नंबर ए होगा झेलम। झेलम नदी का उद्गम स्थल जो है जम्मू कश्मीर के शेष नाग या वेरीनाग झील है। झेलम पाकिस्तान के झांग निकट है ना, झांग के निकट चिनाब नदी से मिल जाती है। चिनाब नदी का पुराना नाम देखेंगे तो आपका अस्किनी है। क्या है दोस्तों? अस्किनी। वेरीनाग स्प्रिंग में एक अष्टकोणीय पत्थर का बेसिन है जिसे जो है मुगल सम्राट जहांगीर ने 1620 में बनवाया था। थोड़ा सा धुंधला है, आगे देखेंगे। भारत में प्रधानमंत्री हैं तो ऑप्शन नंबर राष्ट्रपति द्वारा जो है नियुक्त किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अनुच्छेद 75 में यह प्रावधान है कि राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेगा तथा अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर करेगा। 1931 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ आयोजित जो है कि हुआ था? तो ये आपका कराची में हुआ था, ऑप्शन नंबर डी होगा। इस अधिवेशन में गांधी इरविन समझौते उन्नीस सौ इकतीस का समर्थन किया गया, जिसे जिसने जो है कांग्रेस को ब्रिटिश सरकार के साथ समान स्तर बात करने का अवसर जो है प्रदान किया। यह सरदार वल्लभ भाई पटेल की अध्यक्षता में एकमात्र कांग्रेस सत्र था। लाहौर कांग्रेस अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में पूर्ण स्वराज की मांग रखी गई थी। इसी अधिवेशन में गोलमेज सम्मेलन का बहिष्कार करने का भी निर्णय लिया गया था। पटना यानी बांकीपुर में 1912 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने राय बहादुर रघुनाथ नरसिंह माधोलकर की अध्यक्षता में सत्ताईसवां अधिवेशन आयोजित जो है किया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन 1911 कलकत्ता में पंडित बिशन नारायण धर की अध्यक्षता में आयोजित सत्र में पहली बार जनगणमन जो है गाया गया था। डिजिटल करेंसी एबर निम्नलिखित में से किससे जो है यानी किसके द्वारा जो है लॉन्च किया गया था एबर? तो दोस्तों ये लॉन्च किया गया था, देखेंगे तो ऑप्शन नंबर जो है आपका बी हो जाएगा। बी में देखेंगे तो आपका यू ए है ना, यू ए ई वह सऊदी अरब हो जाएगा, है ना। तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। आगे हम देखेंगे अगला हमारा क्वेश्चन क्या है, मतलब इसका डिस्कशन देखें। चीन को आधिकारिक मुद्रा का नाम जो है आपका रनमिनबी है। युआन जो है आपका रनमिनबी की मूल इकाई है। येन जो है जापान का आधिकारिक मुद्रा है। कतरी रियाल की बात करते हैं, कतर की मुद्रा है। और आपका स्विस फ्रैंक जो है आपका स्विट्जरलैंड और लिक्टेंस्टीन की आधिकारिक मुद्रा है। पंछी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही है? तो ऑप्शन नंबर बी होगा दो तीन चार। यह निशांत नामक यूएवी का एक संस्करण है। इसमें कैमरा तथा लेजर उपकरण लगा है। यह भारत का उत्पाद है।
मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के पीएच कितना होता है? तो 10.5 होता है, option number C. Milk of magnesia एक अकार्बनिक यौगिक है जिसका रासायनिक सूत्र जो है आपका एम जी ओ एच टू, इसे मैग्नीस मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड कहा जाता है। यह जल में घुलने पर दूध जैसा दिखता है। इसका उपयोग पेट की अम्लता दूर करने के लिए जो है किया जाता है। एम जी प्रकृति में ब्रूसाइट खनिज के रूप में होता है। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एंटासिड का सामान्य घटक है। चार मई दो हज़ार अठारह को अमेरिका आविष्कार जॉन कैलेन ने मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को जो है पेटेंट करवाया है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया टेन, मानव रुधिर का जो है पीएच मान आपका सेवन पॉइंट फोर होगा। दूध का जो है आपका एट पॉइंट सिक्स होगा। चूने पत, चूने का पानी जो है आपका टेन पॉइंट फाइव होगा। अंडे का सफ़ेद भाग जो है seven point eight, N A N A O H का जो है आपका फिफ्टीन, सांद्र एच सी एल जो है वन, जठर रस की बात करते हैं वन पॉइंट टू होगा। ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सत्य है, यानी हमारे इसमें सही क्या है ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में? तो ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी सही आंसर होगा। यह दो चरणों में चलने वाली मिसाइल है। इसकी उड़ान क्षमता जो है दो सौ नब्बे किलोमीटर तक है। यह पराध्वनिक गति से चल रही है। यह दागो और भूल जाओ यंत्र के आधार पर कार्य करती है। ब्रह्मोस की पनडुब्बी जहाज, विमान और जमीन से भी लॉन्च की जा सकती है। यह रूस और भारत के डीआरडीओ का एक संयुक्त उद्यम है, है ना। बुकर पुरस्कार विजेता एन्ना बर्न्यूस द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक जो है लिखा गया है? तो आपका मिल्क मैन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। मिल्क मैन पुस्तक को फिक्शन श्रेणी के अंतर्गत इसके लेखक एन्ना बर्नूस को दो हज़ार अठारह का जो है मैन बुकर पुरस्कार दोस्तों दिया गया है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ तेईस राष्ट्रपति को शक्ति देता है। तो संसद के विश्रांति काल में अध्यादेश जारी करना, ऑप्शन नंबर जो है डी होगा। देखिए भारतीय संविधान का भाग यहाँ पर देखेंगे तो आपका अठारह के अनुच्छेद तीन सौ बावन से तीन सौ साठ के बीच आपातकाल का उल्लेख है। अनुच्छेद बहत्तर के तहत किसी अपराध के लिए दोष सिद्धि व्यक्ति को क्षमा करने का उसका विलंबन, परिहार और लघुकरण की राष्ट्रपति जो है राष्ट्रपति शक्ति को प्राप्त है। शक्ति जो है राष्ट्रपति को प्राप्त है। यदि किसी साधारण बिल है ना, साधारण बिल विधेयक पर असहमति होने की स्थिति में अनुच्छेद एक सौ आठ के अंतर्गत राष्ट्रपति दोनों सदस्यों दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुला सकता है, जबकि जबकि आ, इस जबकि इसकी अध्यक्षता जो है स्पीकर द्वारा जो है किया जाता है। राष्ट्रपति द्वारा संविधान के प्रावधानों का उल्लेख किए जाने पर अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत संसद के किसी भी सदन द्वारा जो है महाभियोग लाया जा सकता है। अनुच्छेद बावन के प्रावधान के अनुसार भारत का एक राष्ट्रपति होगा। राष्ट्रपति देश का संवैधानिक प्रधान होता है।
निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति का अध्यक्ष जो है अनिवार्य रूप से सत्ताधारी दल के सदस्यों से होता है? तो इसका आंसर आपका ए हो जाएगा, जिसमें से आपका प्राकलन समिति होगा। देखिए प्राकलन समिति में लोकसभा तीस सदस्य होते हैं। इस समिति में राज्यसभा के सदस्य को भी शामिल नहीं किया जाता है। लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा प्राकलन समिति के अध्यक्ष का मनोनयन किया जाता है। यदि लोकसभा का उपाध्यक्ष इस समिति का सदस्य हो तो समिति के अध्यक्ष वही चुने जाते हैं। लोक लेखा समिति को प्राकलन समिति या जुड़वा बहन भी कहते हैं। इस समिति में पंद्रह सदस्य लोकसभा से, सात सदस्य जो है राज्यसभा एक वर्ष के लिए जो है निर्वाचित किया जाता है। बाईस सदस्यों वाली सार्वजनिक उपक्रम समिति में पंद्रह सदस्य लोकसभा, सात सदस्य जो है राज्यसभा के होते हैं। इसी यानी मंत्री जो है इसी समिति के सदस्य नहीं होते हैं। वह उपकरण जो विद्युत धारा उत्पन्न करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है वह कहलाता है क्या? तो आपका जनित्र हो जाएगा। विद्युत जनित्र एक ऐसी युक्ति है जो जनित्र यानी जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है। इस विद्युत जनित्र में प्रायः माइकल फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांतों का जो है प्रयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी अधातु कमरे के ताप पर तरल होती है? कमरे के ताप पर तरल होती है। इसका आंसर देखेंगे, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो आपका सी होगा ब्रोमीन। देखिए फ्रांस के वैज्ञानिक फेलार्ड ने ब्रोमीन की खोज 1826 में किया है। फ्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेटिन यह सभी पांच आवर्त सारणी के वर्ग सत्रह के तत्व हैं। ये तत्व धातुओं से संयोग कर लवण बनाते हैं। अंततः इसी गुण के गुण के कारण जो है इसे हैलोजन भी कहते हैं, जिसका अर्थ जो है आपका लवण उत्पादन है, उत्पादक है। हैलोजन तत्व अतिक्रियाशील अधातु होते हैं। इसमें जो है रेडियो सक्रिय तत्व होते हैं। फ्लोरीन और क्लोरीन बहुलता से उपलब्ध है, जबकि ब्रोमीन और आयोडीन की मात्रा में उपलब्ध है। इसी सभी है ना इन सब इस सभी तत्वों के बाह्यतम कोश में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं जो उससे अगली उत्कृष्ट गैस से कम हैं। इन तत्वों की विद्युत ऋणात्मकता बहुत उच्च होती है। वर्ग से नीचे आने पर विद्युत ऋणात्मकता जो है कमी आती है। आवर्त सारणी में फ्लोरीन सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व हैं। फ्लोरीन तत्व क्लोरीन गैस अवस्था में रहता है। ब्रोमीन एक द्रव्य अवस्था में पाया जाने वाला अधातु है। आयोडीन ठोस अवस्था में पाया जाता है, ये भी याद रखिएगा। इन तत्वों के विद्युत ऋणात्मक दिए गए हैं, अच्छे से याद रखिएगा। हैलोजन के ऑक्सी अम्ल ज्ञात जैसे आपका फ्लोरीन केवल और एक सेकेंड, वन क्लोरीन और four bromine, three iodine, three अम्लों का निर्माण करना, याद रखिएगा ये सब। देखिए आयोडीन एक रासायनिक तत्व है, आयोडीन एक रासायनिक तत्व है, यह हमारे आहार के प्रमुख तत्वों में से एक है। इसकी कमी से दिमाग और शरीर के विकास से जुड़ी जो है घेंघा रोग हो जाता है। आयोडीन गर्दन के पास पाई जाने वाली थायराइड ग्रंथि के विकास के लिए जरूरी है। ट्राई आयोडोथायरोनिन टी थ्री और थायरोक्सिन टी फोर हार्मोन उत्पन्न करता है। सल्फर यानी गंधक हल्के पीले रंग का स्वादहित है ना, स्वादरहित गंधरहित ठोस पदार्थ है। सल्फर का उपयोग कीटनाशक पदार्थों, दिया सलाई, बारूद जैसे पदार्थ में किया जाता है। अच्छे से नोट कीजिएगा। अगला है कि हाल ही में विश्व बैंक की सहायता से कृषि क्षेत्र का स्मार्ट प्रोजेक्ट भारत के लिए भारत किस राज्य में शुरू किया गया है? तो आपका महाराष्ट्र हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसके द्वारा poverty and un British rule in India पुस्तक जो है लिखा गया है? दादा भाई नौरोजी हो जाएंगे। दादा भाई नौरोजी ने जन के निष्कासन सिद्धांत को अपनी पुस्तक poverty and un British rule in India में उन्नीस सौ एक में ही दिया था। इसके पुस्तक के माध्यम से ब्रिटिश युग के दौरान भारतीय अर्थव्यवस्था की गिरावट पर महत्वपूर्ण जो है टिप्पणियां की गई। दादा भाई नौरोजी ब्रिटिश संसद में चुने गए पहले भारतीय सदस्य थे। दादा भाई नौरोजी ने क्रमशः अठारह सौ पैंसठ, अठारह सौ छियासठ में लंदन इंडियन सोसाइटी तथा ईस्ट इंडिया सोसाइटी की स्थापना में सहयोग दिया था। महादेव गोविंद रानडे, एम जी रानडे भारतीय समाज सुधारक, विद्वान एवं न्यायविद थे। उन्होंने पुनः सार्वजनिक सभा, अहमदनगर शिक्षा समिति और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उन्हें गोपाल कृष्ण गोखले का गुरु तथा बाल गंगाधर तिलक के राजनीतिक और सोच का विरोधी जो है माना जाता है। सितंबर दो हज़ार उन्नीस में राजस्थान के नए नियुक्त राज, राज्यपाल कौन है? आंसर होगा कलराज मिश्र। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो डी सही होगा। निम्नलिखित में से किसको हाल ही में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस से जो है सम्मानित किया गया है? तो रवीश कुमार, ऑप्शन नंबर जो है आपका डी होगा। रवीश कुमार एक भारतीय पत्रकार, लेखक और मीडिया से संबंधित रहने वाले व्यक्ति हैं। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार एशिया के व्यक्तियों एवं संस्थाओं को अपने उनके क्षेत्र में विशेष रूप से उल्लेखनीय कार्य करने के लिए जो है प्रदान किया जाता है। इसे प्रायः एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। यह पुरस्कार रेमन मैग्सेसे पुरस्कार फाउंडेशन द्वारा फिलीपींस के भूतपूर्व राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे की याद में दिया जाता है। यह पुरस्कार सन उन्नीस सौ अंठावन पहली बार सामुदायिक नेतृत्व के लिए भारत के स्वतंत्र सेनानी, सामाजिक कार्यकर्ता व प्रसिद्ध गांधीवादी नेता आचार्य विनोबा भावे को दिया गया था। असम के Cachar cancer hospital and research centre के निदेशक surgical oncologist Padmashri R Ravi Kannan को वर्ष दो हज़ार तेईस का जो है प्रतिष्ठित रेमन मैग्सेसे पुरस्कार जो है प्रदान किया गया है। आगे हमारा है आगे देखेंगे दोस्तों तो दलाई लामा को उन्नीस सौ उनसठ का नोबेल मैग्सेसे पुरस्कार चौंसठ वर्ष के बाद जो है 2023 में मिला। यूनाइटेड किंगडम ने नया सिक्का ब्लैक होल किसके सम्मान में जारी किया है? तो आंसर होगा Stephen Hawkins, option number B सही होगा। पचास पैसे के सिक्के की सतह पर वृक्षाकार रेखाएं उल्लेखित हैं, जिसके ऊपर स्टीफन हॉकिंस का नाम उकेरा गया है। सिक्के के दो डी इमेज के टू डी के इमेज इमेज के माध्यम से ब्लैक होल को दर्शाया गया है। इस सिक्के पर हॉकिंस के ब्लैक होल फार्मूले को भी जो है अंकित किया गया है। स्टीफन विलियम हॉकिंस एक विश्व प्रसिद्ध ब्रिटिश भौतिक शास्त्री, ब्रह्मांड वैज्ञानिक, लेखक और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से संवैधानिक ब्रह्मांड केंद्र के शोध निर्देशक थे। अगला कि हॉकिंस ने ब्लैक होल तथा बिग बैंग सिद्धांत को समझने में अहम योगदान दिया है। हॉकिंस की चर्चित पुस्तक अनब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम है। हीराकुंड बांध जिस नदी पर निर्मित हो आपका कौन सा है? तो ये आपका महानदी हो जाएगा। हीराकुंड विश्व का सबसे लंबा 4800 मीटर बांध है। यह बांध महानदी पर स्थित स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत का सबसे बड़ा एक महत्वपूर्ण सिंचाई का साधन है। हीराकुंड का बांध का निर्माण जो है 1948 में शुरू किया हुआ था और यह उन्नीस सौ तिरपन में बनकर तैयार हुआ था। इस बांध को बनाने का उद्देश्य जो है बाढ़ पर नियंत्रण एवं विद्युत उत्पादन। महानदी छत्तीसगढ़ राज्य की पहाड़ियों के निकट अमरकंटक सिहावा से निकलती है और इस नदी को उड़ीसा का शोक भी कहा जाता है। भारतीय संविधान में कौन से अनुच्छेद में मूल कर्तव्य का उल्लेख किया गया है? तो अनुच्छेद आपका क्या होगा? सी हो जाएगा, जिसमें से अनुच्छेद इक्यावन का क हो जाएगा। ठीक है, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर इसे संविधान में जोड़ा गया। यह मूल संविधान का भाग नहीं है। वर्तमान में मूल कर्तव्य जो है ग्यारह है। देखिए छियासीवां छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो, इस इस संशोधन अधिनियम द्वारा जो है देश के छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता देने संबंधी प्रावधान किया गया। इसे अनुच्छेद इक्कीस का क के अंतर्गत संविधान में जोड़ा गया। इस अधिनियम द्वारा संविधान के अनुच्छेद 45 तथा अनुच्छेद इक्यावन का क में संशोधन किए जाने का प्रावधान है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत अनुच्छेद उनचास के अंतर्गत राज्य राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थानों और वस्तुओं का संरक्षण करेगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 50 में कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण का प्रावधान है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन के अंतर्गत राज्य अंतर्राष्ट्रीय शांति व सुरक्षा की अभिवृद्धि के लिए जो है कदम उठाएगा। अगला है कि इकाई सतह क्षेत्रफल पर लंबवत लगने वाला बल निम्नलिखित में से किसे जो है परिभाषित करता है? तो दाब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा।
देखिए, द्रव्य का स्वतंत्र पृष्ठ हमेशा तनाव की स्थिति में रहता है तथा उससे कम से कम क्षेत्रफल प्राप्त करने की प्रवृत्ति होती है। द्रव्य के पृष्ठ की यही प्रवृत्ति और तनाव पृष्ठ तनाव कहलाता है। श्यानता तरल का वह गुण है जिसके कारण जो है तरल के विभिन्न परत मध्य अपेक्षित गति का विरोध करता है या फिर होता है। बल आघूर्ण बल द्वारा यह बल आघूर्ण बल द्वारा एक पिंड को एक अक्ष के परितः घुमाने की प्रवृत्ति यह एक सदिश राशि है। उसका एसआई मात्रक जो है आपका न्यूटन मीटर होता है। सियाचिन हिमनद है तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, काराकोरम श्रेणी में ए जो है इसका सही आंसर होगा। अब इसको आराम से बनाइएगा, एक क्वेश्चन और आपका बचा हुआ है। निम्नलिखित में से कौन ब्रह्म समाज के संस्थापक हैं? तो Raja Ram Mohan Roy, option number D होगा। देखिए, ब्रह्म समाज भारत का एक सामाजिक यानी धार्मिक आंदोलन था जिसने भारत में पुनर्जागरण युग को प्रभावित प्रभावित किया। 1828 में ब्रह्म समाज को राजा राम मोहन राय और हरि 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 सॉरी द्वारिकानाथ है ना, द्वारिकानाथ टैगोर ने स्थापित किया। सन 1815 में राजा राम मोहन राय ने आत्म आत्मीय सभा को आत्मीय सभा की स्थापना किया। आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती ने दस अप्रैल अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी को बॉम्बे में किया। दयानंद सरस्वती के बचपन का नाम जो है मूल शंकर था। आखिरी प्रश्न है इस सेट का, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध निम्नलिखित में से किन वर्षों में हुआ था? तो ऑप्शन नंबर अठारह सौ पैंतालीस से छियालीस ऑप्शन नंबर बी होगा। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध लॉर्ड हार्डिंग के काल में सिख शासक दिलीप सिंह व उनके वजीर लाल सिंह सेनापति तेजा सिंह के विरुद्ध लड़ा गया था। इस युद्ध में लगातार मुगदी, फिरोजा बछवाल और आलीवा आलीवाल चार लड़ाइयाँ जो निर्णायक नहीं था, केवल पांचवी सबराओं की लड़ाई लड़ाई जो है निर्णायक सिद्ध हुई। इस युद्ध में सिख राज्य के पराजय का मुख्य कारण लाल सिंह का विश्वघात था। सन 1846 में लाहौर संधि के साथ युद्ध जो है समाप्त हो गया। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध के समय गवर्नर जनरल जो है लॉर्ड डलहौजी थे। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध 18 अप्रैल 1848 से 29 मार्च अठारह सौ उनचास तक चला। इसमें कुल तीन रामनगर चिलिया चिलियावाला गुजरात का युद्ध लड़ाई लड़ा गया था। इस युद्ध के समाप्ति के बाद सिख राज्य का संपूर्ण हिस्सा 29 मार्च अठारह सौ उनचास को ब्रिटिश भारत राज्य में जो है मिला लिया गया। दोस्तों हमारा जो है यहीं पर वीडियो समाप्त होता है। इसके बाद देखिए अलग अलग चैप्टर का नोट्स बना करके दिया गया है, जो कि हम इसको अलग मास्टर वीडियो में लेकर के आएंगे। ये सब आप क्वेश्चन देख लीजिए कितना था और कितना आप लोगों ने किया है। तो चलिए मिलते हैं एक नए सेट में। अगला सेट आपका बहुत जल्द आएगा। क्वेश्चन नंबर ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।